सीधे एंबुलेंस से हॉस्पिटल क्यों नहीं लाए गए अतीक अशरफ? माफिया ब्रदर्स की हत्या पर सुप्रीम कोर्ट का बड़ा सवाल। अतीक अशरफ हत्याकांड में सुप्रीम कोर्ट ने यूपी सरकार से स्टेटस रिपोर्ट मांगी है। उन्हें तीन हफ़्ते का वक्त दिया है। बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। अतीक अशरफ हत्याकांड की जाँच सुप्रीम कोर्ट के जज की निगरानी में करवाने की मांग पर अदालत में सुनवाई जारी है। माफिया ब्रदर्स की हत्या पर सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा सवाल किया। अतीक अशरफ को सीधे एंबुलेंस से हॉस्पिटल के अंदर क्यों नहीं लाया गया? इस सवाल के जवाब में कोर्ट में यूपी सरकार की तरफ़ से मौजूद वकील मुकुल रोहतगी ने कहा कि हमने मामले की जाँच किए जाने को लेकर एसआईटी बनाई है। हाईकोर्ट के पूर्व जज की निगरानी में आयोग गठित कर मामले की जाँच हो रही है। रोहतगी के इस बयान पर याचिकाकर्ता ने बीच में ही टोकते हुए कहा कि 2017 से हुए अब तक के एनकाउंटर की जाँच की भी मैं मांग कर रहा हूँ। तीन हफ़्ते तक स्टेटस रिपोर्ट दाखिल करे यूपी सरकार। कोर्ट ने रोहतगी के इस बयान को रिकॉर्ड करते हुए यूपी सरकार से आने वाले तीन हफ्तों के अंदर अतीक अशरफ हत्याकांड की स्टेटस रिपोर्ट दाखिल करने को कहा है। अदालत ने यूपी सरकार को इस मामले में फ़िलहाल कोई नोटिस तो जारी नहीं किया है, लेकिन बता दें कि इससे पहले यूपी में 2020 में विकास दुबे नामक व्यक्ति का एनकाउंटर हुआ था। इस पर भी अदालत ने संज्ञान लेते हुए कहा है कि हाँ, विकास दुबे एनकाउंटर हुआ था। इस पर यूपी सरकार के वकील मुकुल रोहतगी ने कहा कि उसकी जाँच सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जज जस्टिस बी एस चौहान ने की थी और विकास दुबे के एनकाउंटर के मामले में पुलिस द्वारा कोई कमी नहीं थी। गैंगस्टर से माफिया, फिर राजनेता बने अतीक अहमद और उसके भाई अशरफ को 15 अप्रैल को रात दस बजकर तीस मिनट पर गोली मार दी गई थी। पुलिस उनका मेडिकल कराने उन्हें सरकारी हॉस्पिटल लेकर गई थी। जब पुलिस अतीक को मेडिकल करवाने अंदर ले ही जा रही थी, तभी मीडिया कर्मी आए। तीन लोगों ने उन पर गोलियाँ चला दी और उनकी वहीं पर मृत्यु हो गई। फ़िलहाल दोस्तों, इस पर आपकी क्या राय है? अपनी राय दें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को करें सब्सक्राइब। धन्यवाद।